आइए अब चर्चा करते हैं जूट या पटसन पर। बच्चों, जूट जो है वो एक भारतीय मूल का पौधा है जिससे रेशे प्राप्त होते हैं और जैसा कि आप सभी को पता है कि जूट से हम गलीचे बनाते हैं, दरी बनाते हैं, टाट बनाने के काम आता है, पर्दे बनाने के उपयोग में आता है और इसके ये अलग-अलग बहुत से उपयोग के कारण ही इसे सुनहरा रेशा या गोल्डन फाइबर के नाम से भी पुकारा जाता है। जूट की यदि हम बात करें तो ये कपास के बाद दूसरी महत्वपूर्ण रेशेदार फसल है भारत की। अब इसकी भौगोलिक दशाओं के विषय में चर्चा कर लेते हैं कि जहाँ भी इसका उत्पादन किया जाता है वहाँ पर इसके लिए आदर्श भौगोलिक दशाएं किस प्रकार की होनी चाहिए। तो सबसे पहले देखते हैं तापमान। जूट जो है वो एक आर्द्र जलवायु का, आर्द्र और उष्णकटिबंधीय जलवायु का पौधा है। इसके लिए तापमान जो है वो लगभग 24 डिग्री से लेकर 37 डिग्री के बीच में टेम्परेचर होना चाहिए। वर्षा की हम बात करें तो जैसा हम बोल रहे हैं कि आर्द्र जलवायु का पौधा है, इसलिए इसमें 100 से लगभग 200 सेंटीमीटर के बीच वार्षिक वर्षा जो होती है वो इसके लिए उपयुक्त होती है। मतलब जूट में उत्तम रेशे के उत्पादन के लिए इसे पर्याप्त नमी या हम कहें कि वर्षा की आवश्यकता होती है। मिट्टी, ये गहरी जो उपजाऊ मिट्टी होती है, बारीक काप मिट्टी की बात करें हम, या फिर जो नदियों के डेल्टाई क्षेत्र हैं या बाढ़ वाले जो क्षेत्र हैं, वहाँ पर जूट का उत्पादन बहुत अच्छी तरह से हो पाता है। वो मिट्टी इसके लिए बहुत आदर्श दशा उत्पन्न करती है। फिर अगली दशा है इसकी जल। बच्चों, जूट चूँकि एक रेशेदार पौधा है और इसके रेशे को अलग करने के लिए, सड़ाने के लिए, छिलने के लिए और धोने के लिए पर्याप्त मात्रा में साफ जल की आवश्यकता होती है। तो जिन भी क्षेत्रों में पर्याप्त जल की उपलब्धता हो, होगी वहाँ पर जूट का उत्पादन जो है वो अच्छी तरह से किया जाएगा। फिर नेक्स्ट हम देखते हैं श्रम। श्रम की भी बहुत अधिक आवश्यकता होती है जूट के उत्पादन में, क्योंकि जूट को काटने के लिए, इसके बंडल बनाने के लिए, सड़ाने के लिए, इसे छीलने के लिए और धोने के लिए पर्याप्त मात्रा में लेबर या श्रम की आवश्यकता होती है। अब हम बात करते हैं इसके उत्पादन के विषय पर। उत्पादक राज्य देखने से पहले हम देखते हैं कि भारत का विश्व में जूट के उत्पादन में दूसरा स्थान है। विश्व में पहले स्थान पर जूट उत्पादन में बांग्लादेश है और दूसरे स्थान पर भारत है। अब हम भारत में ही अलग-अलग राज्यों में जूट के उत्पादन की बात करें तो देखते हैं कि पश्चिम बंगाल जो है ये भारत में जूट उत्पादन में प्रथम स्थान पर है।
भारत का लगभग 83 परसेंट जो जूट का उत्पादन है वो अकेले पश्चिम बंगाल में किया जाता है। और यहाँ किन किन क्षेत्रों में जूट का उत्पादन होता है तो हम देख लेते हैं। वर्धमान है, मुर्शिदाबाद, मिदनापुर, मालदा और साथ ही हुगली में भी जूट का उत्पादन यहाँ पर किया जाता है। वर्ष 2012-13 की हम बात करें तो यहाँ पर आठ हज़ार तीन सौ उनचास, एट थ्री फोर नाइन गांठें जो हैं वो जूट उत्पादित की गई थी। दूसरा स्थान बिहार का है और इस राज्य के जो प्रमुख जूट उत्पादक जिलों की हम बात करें तो हम देखते हैं काटेनार, मुजफ्फरपुर, मोतिहारी, चंपारण, ये जो हैं प्रमुख जिले हैं बिहार के जहाँ पर प्रमुख रूप से जूट का उत्पादन किया जाता है। वर्ष 2012-13 में हम देखें तो लगभग 1690 गांठ का उत्पादन, गांठ जूट का जो उत्पादन है वो बिहार में किया गया था। तीसरा स्थान असम का है। असम जो है वो भारत में तीसरा बड़ा जूट उत्पादक राज्य है और यहाँ पर जो जूट का प्रति हेक्टेयर उत्पादन हम देखें तो ये लगभग 1380 जो है यहाँ पर प्रति हेक्टेयर उत्पादन किया जाता है जूट का। असम के प्रमुख उत्पादक जिलों की हम बात करें तो देखते हैं नवागांव है, गोभालपाड़ा और कामरूप, इन जिलों में प्रमुख रूप से जूट का उत्पादन किया जाता है। अगला स्थान है ओडिशा का। यहाँ पर कटक में बालेश्वर, केंदुझरगढ़ और पुरी जिले में प्रमुख रूप से जूट की खेती की जाती है। वर्ष 2012-13 में हम देखें तो यहाँ पर लगभग एक सौ सतहत्तर दशमलव सात गांठ, गांठ जो है जूट का उत्पादन किया गया था। इन सभी के अलावा उत्तर प्रदेश, आंध्र प्रदेश, मतलब हम आंध्र प्रदेश की बात करें तो आंध्र प्रदेश में भी विशाखापट्टनम में, श्रीकाकुलम में, इसके अलावा छत्तीसगढ़ में और इन राज्यों के अलावा केरल और त्रिपुरा में भी जूट का उत्पादन जो है वो किया जाता है।
भारत में पटसन का वितरण। पटसन के उत्पादन की हम बात करें तो 1970-71 में ये इकसठ दशमलव नौ लाख गांठें उत्पादित की गई थी पटसन की, जो 2000 2001 के दौरान 105.6 लाख गांठें हो गई। 2012-13 के दौरान 109.3 लाख गांठें उत्पादित की गई और ये बढ़कर 2014-15 के दौरान 114.5 लाख गांठों का उत्पादन किया गया।
अब हम देखते हैं कपास जूट के बाद। कपास भी एक रेशेदार फसल है और भारतीय मूल का पौधा है और भारत में ये प्रमुख व्यापारिक रेशेदार फसल है। इसके रेशे से सूती वस्त्र तैयार किया जाता है और इसकी उपयोगिता के कारण ही हम देखेंगे कि भारत में बहुत प्राचीन काल से ही इसका उत्पादन किया जाता है, क्योंकि हम सभी को पता है कि भारत जो है वो उष्णकटिबंधीय जलवायु वाला क्षेत्र है और यहाँ पर गर्मियों के मौसम में विशेषकर सूती वस्त्र का प्रयोग किया जाता है। हम देखते हैं भारत की जितनी भी कुल कृषि योग्य भूमि है उस, आ, उस कुल कृषि योग्य भूमि के लगभग पाँच प्रतिशत क्षेत्र में कपास का उत्पादन किया जाता है। भौगोलिक दशाओं पर बात कर लें तो हम देखते हैं कि तापमान जो है, चूँकि कपास एक उष्ण और उपोष्ण कटिबंधीय पौधा, दोनों ही तरह की जलवायु में इसकी फसल जो है वो ली ली जाती है। तो हम देख हम देखेंगे कि लगभग 21 से 27 डिग्री सेंटीग्रेड कपास के उत्पादन के लिए तापमान चाहिए। वर्षा की हम बात करें तो 50 से 100 सेंटीमीटर वार्षिक वर्षा की आवश्यकता होती है, लेकिन जहाँ भी 40 से हम 40 सेंटीमीटर औसत वार्षिक वर्षा और 150 सेंटीमीटर से अधिक वर्षा वाले क्षेत्र भी जो होते हैं वहाँ पर इनकी कृषि या इनकी खेती जो है कपास की की जा सकती है। मिट्टी की हम बात करें तो लावा निर्मित जो काली मिट्टी, उपजाऊ काली मिट्टी में आ, कपास का उत्पादन जो है वो बहुत अच्छी तरह होता है और इसीलिए हम अपने भारत में देखते हैं कि गुजरात और महाराष्ट्र में विशेषकर हाँ कपास का उत्पादन जो है वो बहुतायत में होता है, क्योंकि यहाँ पर बहुत बड़े क्षेत्र में हमें काली मिट्टी का विस्तार मिलता है। भूमि, इसके लिए समतल भूमि की आवश्यकता होती है जहाँ पर जल का प्रवाह बहुत अच्छी तरह से हो पाए, पानी वहाँ पर जमा ना हो। श्रम की हम बात करेंगे तो चूंकि ये एक रेशेदार फसल है, ये हमने बात की थी, और कपास के जो फल होते हैं बिनौले जिसे हम कहते हैं, तो उन बिनौलों से कपास को, एक तो कपास को बोने के लिए और उन बिनौलों से कपास को अलग करने के लिए, उसे चुनने के लिए और सिंचाई में भी हमें कुशल श्रमिकों की आवश्यकता होती है। कपास की किस्में होती हैं, तीन प्रकार की प्रमुख किस्में हम देखेंगे, जिसमें पहला है लंबे रेशे वाली कपास। इन आ, इस टाइप की जो फसल होती है कपास की, इसमें कपास का रेशा लगभग 22 मिलीमीटर और उससे भी अधिक लंबे रेशे जो हैं मिलते हैं।
दूसरा है मध्यम रेशे वाली कपास। तो इस प्रकार की कपास में या कपास की इस किस्म में हम देखेंगे कि इनका जो रेशा है वो लगभग 18 से 22 मिलीमीटर के बीच में होता है। और तीसरा है आपका छोटे रेशे वाली कपास। तो इसका रेशा जो है वो लगभग 18 मिलीमीटर और उससे भी कम होता है। हमारे भारत में जो लंबे रेशे वाली कपास है उसका उत्पादन नहीं होता। अब हम उत्पादक राज्यों की बात कर लें कि भारत में अलग-अलग क्षेत्र में कहाँ-कहाँ उत्पादन होता है। तो पहला नंबर है गुजरात। अभी हमने बात भी की थी कि चूंकि गुजरात और महाराष्ट्र में हम देखते हैं कि बहुत विस्तृत क्षेत्र में जो काली मिट्टी, उपजाऊ काली मिट्टी का विस्तार है, इसलिए यहाँ पर बहुतायत में कपास का उत्पादन किया जाता है। गुजरात जो है वो पहले स्थान पर है भारत में कपास के उत्पादन में, और यहाँ पर लगभग 18.5 प्रतिशत भूमि जो है पूरे भारत की जहाँ पर कपास का उत्पादन किया जाता है उसका 18.5 प्रतिशत क्षेत्र जो है वो गुजरात के अंतर्गत आता है। कपास उत्पादन में प्रथम स्थान के साथ साथ इसके जो प्रमुख उत्पादक जिले की हम बात करेंगे तो देखते हैं गुजरात में बड़ोदरा है, सुरेंद्रनगर, भड़ौच और अहमदाबाद, ये जो है प्रमुख क्षेत्र हैं जहां कपास का उत्पादन प्रमुखता से किया जाता है। पूरे भारत में जितना भी कपास का उत्पादन होता है उस कुल उत्पादन का लगभग 16.87 प्रतिशत जो है वो गुजरात से प्राप्त होता है। दूसरे नंबर पर महाराष्ट्र है। चूँकि यहाँ पर भी हम देखते हैं कि उपजाऊ काली मिट्टी का विस्तार है, दक्कन के पठार के क्षेत्र के अंतर्गत आ रहा है, और यहाँ पर हम देखेंगे कि ये कपास के उत्पादन में दूसरे स्थान पर है। वर्ष 2001-2 में हम देखते हैं कि लगभग 26.6 प्रतिशत लाख गांठों का उत्पादन महाराष्ट्र में किया गया, जो देश के कुल उत्पादन का लगभग 26.65 प्रतिशत था। प्रमुख कपास उत्पादक जिले यवतमाल है, औरंगाबाद है, अमरावती की हम बात करें, इसके साथ ही साथ नासिक है, नागपुर, अकोला, शोलापुर, जलगांव, धुलिया और वर्धा, ये प्रमुख क्षेत्र हैं महाराष्ट्र में जहां कपास का उत्पादन किया जाता है। अब हम तीसरा है आंध्र प्रदेश। आंध्र प्रदेश जो है इसका देश में तीसरा स्थान है कपास के उत्पादन में, और यहाँ पर मुख्य रूप से मंगौरी किस्म की कपास का उत्पादन किया जाता है।
कपास उत्पादक प्रमुख जिलों की हम बात करें तो कड़प्पा है, गुंटूर है, साथ ही साथ गोदावरी, कृष्णा और महमूदनगर, आलियाबाद और अनंतपुर, ये प्रमुख कपास उत्पादक जिले हैं। वर्ष 2001-2 में हम देखते हैं लगभग 18.72 लाख कपास की गांठों का उत्पादन यहाँ पर किया गया, जो देश के कुल उत्पादन का 18.55% था। अब इसके बाद है हरियाणा। हरियाणा भी एक प्रमुख कपास उत्पादक राज्य है और भारत में इसका पांचवा स्थान है। यहाँ पर प्रमुख उत्पादक जिले आपके हिसार है, करनाल है, गुड़गांव और रोहतक, जहाँ पर प्रमुख रूप से कपास का उत्पादन किया जाता है। वर्ष 2012-13 में हम देखते हैं कि यहाँ पर लगभग 2500 लाख गांठ कपास का उत्पादन किया गया।
भारत में कपास का उत्पादन। भारत में कपास के उत्पादन में भी हम लगातार वृद्धि की प्रवृत्ति देख रहे हैं। उन्नीस सौ सत्तर इकहत्तर में जो सैंतालीस दशमलव छः मिलियन गांठें उत्पादित की गई थी भारत में, वो 2000 2001 के दौरान पंचानवे दशमलव दो मिलियन गांठें उत्पादित की गई, जो बढ़कर 2012-13 में तीन सौ बयालीस दशमलव दो मिलियन गांठें हो गई और 2014-15 के दौरान ये तीन सौ चौवन दशमलव आठ मिलियन गांठें उत्पादित की गई।
अब अगली फसल चाय के विषय में हम बात करते हैं। चाय जो है एक मुद्रादायिनी और रोपड़ी फसल है। आ, ये कहाँ से आया? तो दक्षिण पूर्व एशिया के पर्वतीय हिस्से जो हैं, पर्वतीय भाग, यहाँ का ये मूल पौधा है और वहीं से हमारे भारत में भी आया है। ये एक सदापर्णी झाड़ी होती है और इसकी सुखाई हुई पत्ती से पेय पदार्थ जो है वो बनाया जाता है। हमें, हम सभी को पता है कि चाय में थिन नामक एक तत्व होता है और इसके प्रयोग से हल्का नशा आता है लोगों में और एक स्फूर्ति जो है वो उत्पन्न होती है। चाय भारत की एक महत्वपूर्ण बागाती फसल हम कह सकते हैं, क्योंकि पर्याप्त मात्रा में इसका भारत में उत्पादन भी किया जाता है और निर्यात भी किया जाता है। इसके निर्यात से बहुत बड़ी मात्रा में भारत को विदेशी मुद्रा की प्राप्ति होती है। और यहाँ जो चाय की खेती की जाती है भारत में, वो एक उद्योग के रूप में की जाती है, क्योंकि उसका बड़े पैमाने पर, वृहद पैमाने पर उत्पादन होता है और उसके बाद फिर उसे अन्य देशों को निर्यात कर दिया जाता है और विदेशी मुद्रा प्राप्त की जाती है।
भारत में हम देखेंगे कि हालांकि चाय जो है वो, आ, जो जंगली इलाके हैं या पहाड़ी क्षेत्र जो हैं वहाँ पर बहुत पहले से होता आया है, लेकिन, आ, व्यावसायिक पैमाने पर या हम कहें कि व्यावसायिक फसल के रूप में, आ, इसके उत्पादन की शुरुआत जो है वो लगभग में वहाँ, आ, तब जो तत्कालीन गवर्नर थे विलियम बेंटिक, उनके द्वारा कराई गई। पहले से भी होता आया था लेकिन उसको एक व्यावसायिक उत्पादन का रूप नहीं दिया गया था। हम देखेंगे कि चाय की खेती के लिए, आ, लगातार विकास की प्रक्रिया जो है वो अपनाई जा रही है ताकि हम अधिक से अधिक मात्रा में चाय का उत्पादन कर पाएं। भारत चाय का एक महत्वपूर्ण उत्पादक तो है ही, और, आ, हम देखेंगे कि वर्तमान में विश्व में सबसे अधिक चाय उत्पन्न करने वाला देश भी हमारा भारत ही है। विश्व का लगभग एक तिहाई और, आ, लगभग एक तिहाई चाय जो है वो अकेले भारत ही उत्पन्न करता है। और उत्पादन के साथ-साथ हम, आ, देखेंगे कि भारत का विश्व में, आ, निर्यात में भी पहला स्थान है। सबसे अधिक उत्पादन भी करता है और सर्वाधिक निर्यात भी भारत ही करता है। भौगोलिक दशाएं देख लेते हैं तो, आ, तापमान पर हम बात करते हैं। चूँकि चाय एक उष्ण और, आ, उपोष्ण जलवायु का पौधा है, इसके लिए लगभग 25 डिग्री से 30 डिग्री, आ, सेंटीग्रेड तापमान की आवश्यकता होती है। पाला किसी भी स्थान पर जहाँ पर पाला, आ, पड़ता है वो पाला चाय की खेती के लिए बहुत ही हानिकारक और नुकसानदेह होता है। दूसरा फैक्ट हम देखते हैं वर्षा। वर्षा जो है चाय के लिए लगभग 150 से 200 सेंटीमीटर, आ, वर्षा जो है इसके उत्पादन के बहुत अनुकूल होती है और पत्तियों के लगातार, आ, विकास के लिए वर्षा जो है पूरे साल समान रूप से, आ, होनी चाहिए, मतलब लगभग एक समान होनी चाहिए, तभी, आ, इस चाय की पत्तियों का ग्रोथ बहुत अच्छी तरह से हो पाता है। बार-बार, आ, जिन क्षेत्रों में जहाँ-जहाँ, आ, बार-बार बौछारें पड़ती हैं या, आ, सुबह की, सुबह का जो कोहरा है वो इसमें नई पत्तियां आने के लिए और, आ, उन पत्तियों में वृद्धि के लिए भी बहुत सहायक होता है। भूमि की बात करें तो इसकी भूमि समतल नहीं होनी चाहिए, क्योंकि, आ, जहाँ पर चाय के बागान होते हैं पानी वहाँ पर इकट्ठा हो जाएगा, तो चूँकि, आ, चाय के जो पौधे हैं वो बहुत कोमल और नाजुक होते हैं, तो पानी भराव की समस्या होने से या पानी भर जाने से ये पौधे जो हैं वो सड़ जाएंगे। इसलिए हल्की ढाल वाली भूमि, आ, जो है इसके लिए उपयुक्त होती है। इसीलिए पौधे का जो विकास है, आ, वो हम देखेंगे कि पहाड़ी क्षेत्रों में या, आ, सीढ़ी नुमा खेत स्टेप बाय स्टेप जो है भूमि को बनाकर वहाँ पर चाय की खेती की जाती है, क्योंकि इसकी जड़ों के पास पानी जो है वो इकट्ठा नहीं होना चाहिए। सामान्य रूप से हम देखेंगे कि जी जो भी क्षेत्र समुद्र तल से लगभग 600 से 1000 मीटर की ऊंचाई पर है, वहाँ पर चाय का उत्पादन अधिक मात्रा में होता है, या हम कहें कि ये चाय के लिए एक उपयुक्त भूमि होती है। मिट्टी मिट्टी देखें देखें तो हम आ, चाय के लिए बहुत हल्की दोमट मिट्टी जो है वो उपयुक्त होती है, और क्योंकि इसमें पर्याप्त मात्रा में चूना, फास्फोरस, लोहा, पोटास और जीवाश्म की मात्रा आ, इन मिट्टियों में मिलती है, जो कि इसके पौधों के विकास में बहुत सहायक होती है। श्रम, चाय के उत्पादन के लिए बहुत अधिक श्रम की आवश्यकता होती है, क्योंकि अपनी बात की कि बहुत कोमल पौधे होते हैं। चाय की जब खेती की जाती है तो उन बागानों में चाय के पौधे को रोपने के लिए, उसके साथ ही उसकी निंदाई करने के लिए, उस पौधों की जो एक्स्ट्रा पत्तियां हैं उसमें काट छाट करने के लिए, पत्तियों को चुनने के लिए और उन्हें सुखाने के लिए पर्याप्त मात्रा में श्रम की आवश्यकता होती है। अब प्रमुख उत्पादक राज्यों की बात करते हैं चाय की, तो देखते हैं कि असम जो है वो सबसे बड़ा उत्पादक है चाय का, और यहाँ पर भारत की जो कुल चाय में चाय के अंतर्गत बागाती भूमि आती है उसका लगभग 53% जो है वो असम में ही हमको मिलता है, और चाय के कुल उत्पादन का लगभग इकतालीस दशमलव चार प्रतिशत जो उत्पादन है, या हम कहें कि लगभग 50% जो उत्पादन है वो असम में किया जाता है। असम के प्रमुख उत्पादक जिले जो हैं वो आपका शिवसागर, लखीमपुर, दरांग, नवागांव, कामरूप और गोलपाड़ा, ये असम के प्रमुख चाय उत्पादक जिले हैं। और हम देखते हैं कि असम का जो सर्वाधिक या सबसे अधिक क्षेत्र चाय का या सर, सबसे अधिक उत्पादन की हम बात करें तो ये आपके ब्रह्मपुत्र और सुरमा घाटियों में किया जाता है। दूसरा स्थान पश्चिम बंगाल का है। पश्चिम बंगाल दूसरा बड़ा उत्पादक है भारत में चाय का, और यहाँ पर हम देखते हैं भारत का लगभग एक चौथाई चाय का उत्पादन पश्चिम बंगाल में किया जाता है। इसके मुख्य उत्पादक जिले देखते हैं हम तो दार्जिलिंग है, जलपाईगुड़ी है और कूच बिहार, यहाँ पर प्रमुख रूप से चाय का उत्पादन होता है। और जहाँ द्वार है, द्वार के जो पहाड़ी ढाल हैं वहाँ पर भी प्रमुखता से चाय उत्पादन की जाती है।
दार्जिलिंग की जो उत्तम किस्म की सुगंधित चाय है, मतलब दार्जिलिंग में जो उत्पादन किया जाता है चाय का, वो बहुत उत्तम कोटि का या उत्तम किस्म का होता है और ये पूरे विश्व में दार्जिलिंग की चाय जो है वो प्रसिद्ध है। तीसरा स्थान तमिलनाडु का है। तमिलनाडु तीसरा बड़ा उत्पादक राज्य है भारत का चाय का, और यहाँ पर लगभग भारत का सोलह प्रतिशत चाय का उत्पादन किया जाता है। प्रमुख क्षेत्र की हम बात करें तो कोयम्बटूर है, नीलगिरी और अन्नामलाई जो ज़िले हैं, इनके जो पहाड़ी हिस्से हैं, यहाँ पर प्रमुख रूप से चाय का उत्पादन किया जाता है। अगला स्थान केरल का है। केरल जो है वो दक्षिण भारतीय जो पूरे राज्य हैं जहाँ पर चाय का उत्पादन किया जाता है, उसका लगभग आठ दशमलव चाय आठ दशमलव चार प्रतिशत चाय जो है वो उत्पादन करता है और आठ दशमलव चार प्रतिशत चाय उत्पादन करके केरल भारत का चौथा बड़ा उत्पादक राज्य है। यहाँ जो चाय की खेती है वो वायनाड में ट्रावनकोर, मालाबार, त्रिचूर और कोचीनाड जिलों में प्रमुख रूप से चाय का उत्पादन किया जाता है। अगला स्थान कर्नाटक का है। हालांकि जो है कर्नाटक में चाय का उत्पादन तो होता है, लेकिन कॉफ़ी या कहवा की तुलना में यहाँ पर चाय का उत्पादन आ, कम होता है, क्योंकि यहाँ पर कॉफ़ी का महत्व जो है वो अधिक है। लेकिन फिर भी हम देखते हैं यहाँ चाय का जो उत्पादन है वो शिमोगा, चिकमंगलूर और कुटूर, कुर्रा आदि जिलों में प्रमुख रूप से चाय का उत्पादन किया जाता है। और इसके साथ ही उत्तरांचल में भी चाय का उत्पादन होता है। यहाँ पर देहरादून, गढ़वाल, चमोली, कुमायूं, नैनीताल, अल्मोड़ा और पिथौरागढ़, इनके जो पहाड़ी हिस्से हैं यहाँ पर प्रमुख रूप से चाय का उत्पादन किया जाता है। भारत विश्व में हमने भी बात की थी कि सबसे अधिक चाय उत्पन्न करने वाला देश है और इसीलिए यहाँ पर काफ़ी बड़ी मात्रा में चाय का जो है वो अन्य देशों को विदेशों में निर्यात किया जाता है। हम देखते हैं कि चाय का प्रमुख रूप से जो निर्यात है वो ब्रिटेन को, पोलैंड, रूसी जो देश हैं, रूसी राष्ट्र को, संयुक्त राज्य अमेरिका और इसके साथ ही जो जर्मनी, अफगानिस्तान, सूडान, इराक और ईरान, इन सभी देशों में चाय का निर्यात किया जाता है। और जितना भी निर्यात चाय का भारत से हो रहा है उस कुल निर्यात का लगभग 60% जो है वो अकेले ब्रिटेन को निर्यात किया जाता है।
भारत में चाय का उत्पादन। हम देख रहे हैं कि वर्तमान में भारत में चाय जो है वो उत्पादन और निर्यात दोनों की ही स्थिति में इसका प्रथम स्थान है। और आज़ादी के बाद 1970-71 से लेकर 2014-15 के दौरान इसमें इसके उत्पादन में लगातार वृद्धि देखने को मिल रही है। 1970-71 में 4 लाख टन चाय का उत्पादन किया गया, जो 2000-2001 के दौरान 8 लाख टन हो गया। 2012-13 में इसका उत्पादन बढ़कर 10 लाख टन हो गया और 2014-15 में ये बढ़कर 12 लाख टन उत्पादन किया गया।
चाय के बाद हम हम बात कर लेते हैं कॉफ़ी या कह, कहवा के विषय पर। हम देखते हैं हमारे भारत में चाय के बाद हाँ, कहवा या कॉफ़ी जो है वो भारत का दूसरा महत्वपूर्ण पेय पदार्थ है जिसे लोग पसंद करते हैं। और ये कहवा जो है वो इथोपिया का मूल निवासी हम कह सकते हैं, वहाँ का मूल पौधा है। और लगभग 11वीं शताब्दी में इसे अरब देश ले जाया गया था और अरब से ये भारत में लगभग सत्रहवीं शताब्दी के आसपास बाबा बुदन जो है वो लेकर आए थे। कर्नाटक की जो बाबा बुदन की पहाड़ियाँ हैं वहीं पर इसे लगाया गया था इन कहवा के पौधों को, और अंग्रेज़ों ने ही कहवा के जो बागान हैं वो लगाने में अपनी विशेष रुचि दिखाई और उन्होंने ही भारत में कहवा के बड़े-बड़े बागान जो है वो लगाए। उस समय लगभग बावन हजार से भी अधिक कॉफ़ी बागान लगाए गए थे और इस कॉफ़ी बागान में काम करने वाले व्यक्तियों की संख्या जो है वो लगभग 2.5 मिलियन व्यक्ति थी, या हम ये कह सकते हैं कि ये बागान लगभग 2.5 लाख मिलियन जो है वो लोगों को रोजगार प्रदान करता है। भौगोलिक दशाओं के विषय में हम बात कर ले तो देखते हैं कहवा एक उष्ण और आर्द्र जलवायु का पौधा है। तापमान लगभग 15 डिग्री से 28 डिग्री सेंटीग्रेड तापमान की इसे आवश्यकता होती है। वर्षा की हम बात कर लें तो लगभग 150 से 200 सेंटीमीटर वार्षिक वर्षा इसे चाहिए। आ, जो आ, मौसमी दशाएं जिसमें पाला है या हिमपात है या लगभग 30 डिग्री सेंटीग्रेड से अधिक धूप या हम तापमान कहें वो आ, जो है ये पौधा सहन नहीं कर पाता। इस पौधों के लिए ये दशाएं जो है वो बहुत हानिकारक होती हैं।
अन्य पेड़ों की जो छाया, मतलब आसपास यदि कॉफ़ी के बागान के आसपास हम बड़े वृक्ष लगा दें जिसकी छाया इन पौधों पर पड़ रही है, कहवा के पौधों पर, तो ये भी इसके लिए जो है अच्छी, मतलब छायादार जो क्षेत्र हैं वहाँ पर इन्हें कोशिश किया जाता है कि इन, इन पेड़ों पर दूसरे वृक्षों की छाया पड़े। बहुत तेज़ धूप क्योंकि ये सहन नहीं कर पाती। अधिक देर तक हम बात करें कि जो सूखा पड़ जाता है वो भी कहवा के लिए हानिकारक है। इसे पकते समय, जब ये कहवा के फल जब पकते हैं तो इनके पकते समय शुष्क मौसम की आवश्यकता होती है। इसकी जैसे चाय की जड़ों में, उनके पौधों में पानी इकट्ठा नहीं होना चाहिए, ठीक उसी प्रकार कहवा के पौधों में भी पानी जो है वो इकट्ठा नहीं होना चाहिए, नहीं तो इनकी इस पौधों की जो जड़ें हैं वो सड़ जाती हैं। और हम देखते हैं लगभग 600 से 1000 मीटर की ऊंचाई के पहाड़ी ढालों पर इसीलिए इस, इन पौधों को उगाया जाता है या इसके बागान जो हैं वो लगाए जाते हैं। भूमि की हम बात करें तो उपजाऊ भूमि के साथ-साथ प्रवाहित होने वाली, मतलब जहाँ पर पानी इकट्ठा ना हो और भुरभुरी दोमट मिट्टी जिसमें ह्यूमस की मात्रा बहुत अधिक हो, वो इसके उत्पादन के लिए बहुत लाभदायक सिद्ध होती है। तो जैसा हमने देखा कि जहाँ जिसमें जीवाश्म के साथ-साथ खनिज और लौह की मात्रा जो है जिन मिट्टियों में प्रचुर मात्रा में होती है वो इसके लिए आदर्श होती हैं। और जैसे चाय के लिए हमको बहुत अधिक श्रम की आवश्यकता होती है, उनकी पत्तियों को तोड़ने के लिए, छटाई करने के लिए, पत्तों पत्तियों को उनको सुखाने के लिए, रोपण के लिए, ठीक उसी प्रकार कॉफ़ी के भी, कॉफ़ी के पौधों को रोपने के लिए, उसकी छटाई के लिए, तोड़ने के लिए, फलों को तोड़ने और सुखाने के लिए पर्याप्त मात्रा में सस्ते और कुशल श्रमिकों की आवश्यकता होती है जहां भी इसका उत्पादन किया जाता है। भारत जो है वो विश्व का केवल 2.5% कहवा उत्पादन करता है। ब्राज़ील कहवा के उत्पादन में पहले स्थान पर है, जो विश्व का लगभग 25% कहवा उत्पादित करता है। ब्राज़ील के बाद कोलंबिया का स्थान है, जहां पर लगभग 15% जो है कहवा उत्पादन किया जाता है। और इंडोनो, इंडोनेशिया जो है, कोलंबिया और इंडोनेशिया दोनों की तुलना में आ, हम देखें और साथ में ब्राज़ील तो इसका पहला स्थान है ही, उसकी इन सभी की तुलना में भारत में हम देखते हैं कि कहवा का उत्पादन यहाँ बहुत कम मात्रा में किया जाता है। लेकिन जो कुल उत्पादन है, क्षेत्रफल और प्रति हेक्टेयर उपज की दृष्टि से हम बात करें तो देखते हैं कि भारत ने इसमें पर्याप्त उन्नति की है या विकास किया है। अब इसके क्षेत्रफल में विस्तार हो रहा है और उत्पादन में भी लगातार वृद्धि हो रही है।
हमारे भारत में कॉफ़ी की दो प्रमुख किस्में जो हैं पाई जाती हैं जिसका उत्पादन यहाँ होता है। पहला है कॉफ़ी अरेबिया और दूसरा है कॉफ़ी रोबस्ता। ये दो प्रमुख किस्में हैं जो भारत में उत्पन्न की जाती हैं और ये लगभग उनचास और इक्यावन प्रतिशत इनका कुल कॉफ़ी के उत्पादन में योगदान है। मतलब कॉफ़ी अरेबिया का 49 परसेंट उत्पादन किया जाता है और कॉफ़ी रोबस्ता जो है वो 51 परसेंट जो है कुल कॉफ़ी के उत्पादन में इस प्रजाति को उत्पन्न किया जाता है। एक एक निश्चित कृषि जलवायु वाले क्षेत्र में ही कॉफ़ी का उत्पादन किया जाता है। तो हम देखेंगे इसीलिए जो नीलगिरी की पहाड़ियाँ हैं, दक्षिण में हमारे नीलगिरी की पहाड़ियाँ हैं, उसके आसपास ही कॉफ़ी का उत्पादन अधिक मात्रा में किया जाता है। और हम देखते हैं कि पूरे भारत की जो अधिकांश कॉफ़ी है कर्नाटक, केरल और तमिलनाडु, इन्हीं तीन राज्यों से हमें प्राप्त होती है। कर्नाटक सबसे बड़ा कॉफ़ी का उत्पादक राज्य है और यहाँ पर भारत का लगभग बहत्तर प्रतिशत कॉफ़ी का उत्पादन अकेले कर्नाटक में किया जाता है। यहाँ पर लगभग 4650 कॉफ़ी के बागान हैं और जिसमें अधिकांश जो बागान हैं वो लगभग 1370 मीटर की ऊंचाई पर ही हमको पाए जाते हैं। इन इलाकों में हम देखते हैं कि लगभग 125 से 150 सेंटीमीटर वार्षिक वर्षा होती है और जो यहाँ पर कॉफ़ी के बागान लगाए जाते हैं उनके लिए पर्याप्त होती है। कोडागू है, चिकमंगलूर है, ये दोनों जो ज़िले हैं ये मिलकर कर्नाटक राज्य का लगभग 80 प्रतिशत कॉफ़ी का उत्पादन करते हैं। और इन दोनों ज़िलों के अलावा हम देखेंगे कि सिमोगा है, हासन और मैसूर, ये भी प्रमुख कॉफ़ी उत्पादक ज़िले हैं। दूसरा नंबर हमारा केरल का है और हम देखते हैं केरल भारत का दूसरा बड़ा कॉफ़ी उत्पादक राज्य है, जहाँ पर भारत का लगभग 20 प्रतिशत कॉफ़ी उत्पन्न किया जाता है। और यहाँ भी हम देखते हैं जिन भी क्षेत्रों में लगभग 200 सेंटीमीटर से अधिक वर्षा हो जाती है, जैसे कोझिकोड है, वायनाड है, मलप्पुरम है, कोल्हाम है और इनके ही साथ कंजूर जो है ये प्रमुख कॉफ़ी उत्पादक जिले हैं। भारत का लगभग 6 प्रतिशत से भी अधिक कॉफ़ी उत्पादन करता है हमारा तमिलनाडु राज्य और तमिलनाडु का भारत में तीसरा स्थान है 6 प्रतिशत उत्पादन करके। और हम देखते हैं ये राज्य की तमिलनाडु में जो पूरे राज्य का कॉफ़ी उत्पादन होता है उसका आधे से लगभग अधिक हिस्सा जो है कॉफ़ी उत्पादन का वो यहाँ नीलगिरी जिले से प्राप्त होता है, क्योंकि एक पहाड़ी क्षेत्र है। और इसके अलावा मदुरई है, तिरुनेलवेली है, सलेम है और कोयम्बटूर तमिलनाडु के अन्य कॉफ़ी उत्पादक जिले हैं।